इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज में पहला सा ट्रैक्टर है एसी पंप के नीचे dual dual company pump offer करती है और इसका मेंटेनेंस बिल्कुल लो माना जाता है।
dual separate
इस ट्रैक्टर का पहला ऐसा ट्रैक्टर है जो किसानों को ख्याल में रखते हुए अलग से ऑटोमेटिक लिफ्ट कंट्रोल मिल जाता है।
ये इंडिया में नमस्कार हैं।
किसान भाइयों, आज की एक नए शानदार और फ्रेश वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, हम लेकर आए हैं इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर में आने वाला हाल ही में लॉन्च डी फोर के तरफ़ से जो ट्रोली ढोलाई सबसे स्पेशल ट्रैक्टर ये होने वाला है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर के हम डिफरेंट फीचर्स के बात करेंगे और इस ट्रैक्टर की हम सारे फ्यूल एफिशिएंट डायमेंशन और क्लच प्लेट के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, वही इस ट्रैक्टर की अगर हम हाइड्रोलिक्स की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में आपको 1200 केजी का लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाता है, जो इस श्रेणी में सबसे बेस्ट दिए होते हैं। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे टॉपलिंग पॉइंट की तो थ्री पॉइंट आपको टॉपलिंग मिल जाता है, जो automatically depth and draft control bar के साथ आता है। फुल्ली ऑटोमेटिकली ये किसी भी ज़मीन में चलने में समर्थ है। दोस्तों, वही ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व की तो डबल आपको डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व मिल जाते हैं, जो एलेक्सरी वॉल्व भी बोला जाता है, जो फेंडर में सेट इसका लीवर दिए होते हैं, जो ड्राइवर को चलाने में काफ़ी भी उपयोगी होता है और एम पी डोजर जैसे किसी भी यंत्र को लाइव हाइड्रोलिक सेंसिंग के चलते आप ऑपरेट बड़े कम समय में कर सकते हैं। दोस्तों, अब इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे जैसे कि पीछे की तो इस ट्रैक्टर में आपको मिल जाते हैं थ्री पॉइंट लिंकेज और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व की ऑपरेटर बड़े आसानी के साथ आप कर सकते हैं, जो इस ट्रैक्टर में सबसे खास दिया गया है। इस ट्रैक्टर की अगर हम पीछे की बात करेंगे रियल एक्सल की तो आपको इस ट्रैक्टर में आपको मिल जाते हैं प्लेनेटरी हब रिडक्शन, जो ट्रॉली के लिए सबसे बेस्ट ट्रैक्टर माना जाता है और छोटे किसान खासकर इस ट्रैक्टर को ले इसलिए कि ये ट्रॉली के लिए सबसे स्पेशल इसके पीछे का रियल एक्सल दिए होते हैं। इस ट्रैक्टर की अगर हम पी टू एच पी की बात करेंगे तो इसमें अड़तीस एच पी का पीटीओ पावर मिल जाता है और कंपनी फिटेड इसमें टोल बॉक्स दिए होते हैं और फेंडर में सेट इसका लीवर मिल जाता है। नमस्कार किसान भाइयों, यह है डी फोर की तरफ़ से आने वाला हाल ही में लॉन्च पैंतालीस एच पी ट्रैक्टर का फुल डिलीवरी वीडियो। दो इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे आगे से लुक की तो काफ़ी अट्रैक्टिव लुक मिल जाता है, दो हेलिजन बल्ब और आपको डी फोर का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो ये ट्रैक्टर है डी फोर एग्रोमैक्स, जो पैंतालीस चालीस बाई पैंतालीस ई सीरीज़ के अंतर्गत आता है, जो इस ट्रैक्टर में दिए होते हैं पैंतालीस एचपी के इंजन। और इस ट्रैक्टर की अगर हम लुक की बात करेंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देखने को मिल जाता है, क्योंकि यह ट्रैक्टर इंडिया में पहला ऐसा है ये जो किसानों को हर मजबूरी को ध्यान रखते हुए ये कंपनी फिटेड सारा इसमें इक्विपमेंट चलने में ये सक्षम है ट्रैक्टर। दोस्तों, अब इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में आपको एग्रोमैक्स की ब्रांडिंग देखने को बाएँ साइड में मिल जाता है और डी फोर का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी बढ़िया लगता है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे इंजन की तो इसमें आपको 45 एचपी के इंजन दिए होते हैं, जो बोस का थ्री इन लाइन मिल जाता है, जो नेचुरल स्पिरिट वाले इंजन के साथ आता है। दोस्तों, यह ट्रैक्टर छोटे किसान के लिए सबसे बेस्ट उपयोगी है, क्योंकि यह प्रोमो गाड़ी माना जाता है। तो यह ट्रैक्टर सत्ताईस सौ सीसी के इंजन दिए होते हैं और सिपंस के इंजन इसमें लगे होते हैं, जो ये डीजल खपत करने में, फ्यूल कंजप्शन करने में सबसे बेस्ट ट्रैक्टर ये माना जाता है, क्योंकि इस ट्रैक्टर की पीछे की रियर एक्सल और खासकर इंजन की बनावट काफ़ी बढ़िया है और ट्रॉली ढुलाई के लिहाज से इसमें आगे का वेट काफ़ी ज़्यादा देखने को इस इंजन में मिल जाता है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे पंप की तो इसमें पंप की बेहतर आयु के हिसाब से कंपनी फिटेड एसी पंप दिए होते हैं और एसी पंप अलग से प्रोविजनल करा के इसमें अलग से इसकी अलगजरी दिए होते हैं। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो यह ट्रैक्टर पैंतालीस एच पी सेगमेंट में यह पहला ऐसा ट्रैक्टर है जो ट्रॉली और कल्टीवेटर के लिए सबसे बेस्ट लाइव सेंसिंग हाइड्रोलिक इस ट्रैक्टर में आपको देखने को मिल जाता है। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे एयर क्लीनर की तो अब इसमें आपको ड्राई टाइप एयर क्लीनर मिल जाता है और यहाँ पे आपको ऑयल फिल्टर मिल जाता है, जो इंजन ऑयल फिल्टर काफ़ी बढ़िया दिया गया है, जो पर मिनट के हिसाब से यह फिल्ट्रेशन कर इंजन को ज़्यादा फिल्टर ज़्यादा मात्रा में दे सके। और यहाँ पे आपको दो पंप मिल जाते हैं, एक टेंडम और एक पावर स्टीयरिंग पंप, और अलग-अलग होने से एक साथ होने में ये काफ़ी बजट कम पड़ता है खर्च होने में और कॉस्टली लगता है। और वही इस ट्रैक्टर की अगर हम सेल्फ स्टार्टर मोटर की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में आपको कंपनी फिटेड बारह वोल्ट दो किलो वाट के सेल्फ स्टार्टर मिल जाते हैं और इस ट्रैक्टर में सिफोन्स के इंजन दिए होते हैं। जो सिफोन्स एक ऐसा इंजन है जो ये हीटिंग के मामला में सबसे नंबर वन रैंक पे पूरे भारत में करता है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे ब्रेकिंग की तो इसमें आपको ओ ऑयल यानी इमर्सिड ऑयल ब्रेक मिल जाते हैं, जो ये काफ़ी फ्लैट और सपाट ब्रेकिंग होता है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे एक्सेलेटर की तो काफ़ी बढ़िया एक्सेलेटर मिल जाता है, जो इसमें ऑरेंज टाइप के ग्रिप दिए होते हैं जो पैर ना फिसले। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे फुट स्टेपर की तो लोहे का फुट स्टेपर देखने को मिल जाता है, जो कंपनी फिटेड दिए होते हैं। और प्लेटफॉर्म की बात करेंगे तो ग्रिप पकड़ने के लिहाज से अलग-अलग जगह पे छेद होते हैं, जो ये कदवा के समय आपका पैर स्लिप ना हो। और इस ट्रैक्टर की अगर हम सीट की बात करेंगे तो कंपनी फिटेड स्पोर्टी टाइप का सीट मिल जाता है। और हम गियर की बात करेंगे तो कंपनी फिटेड आपको इसमें गियर मिल जाते हैं, जो आठ आगे के और चार पीछे के दिए होते हैं। और हम ट्रांसमिशन की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में आठ आगे के और चार पीछे के, और गियर की बात करेंगे तो इसमें साइड शिफ्ट कांस्टेंट में टाइप आपको गियर देखने को मिल जाता है, जो ये लो मेंटेनेंस के सबसे अंतर्गत बेस्ट माना जाता है। अब इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे टोल बॉक्स की, टोल बॉक्स की तो कंपनी फिटेड टोल बॉक्स मिल जाता है, जो ये फेंडर में सटे होते हैं और ये लोहे के काफ़ी मजबूती देखने को मिल जाता है।
दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे ए सी डी सी लीवर की तो company fitted A C D C lever मिल जाता है और ये इंडिया का पहला ऐसा ट्रैक्टर है जो 30 साल टेक्नोलॉजी में सबसे आगे चलता है, क्योंकि इसमें लाइव हाइड्रोलिक सेंसिंग दिए होते हैं जो ऑटोमेटिकली ये हाइड्रोलिक सेंस करता है, क्योंकि ट्रॉली जब चलाते हैं आप तो उस समय आपको ये काफ़ी मदद देता है। हाइड्रोलिक को न उठाए, अब इस बटन को जैसे ही बंद करेंगे, ऑन करेंगे तो आपका हाइड्रोलिक काम करना ऑटोमेटिक स्टार्ट कर देगा। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो इसमें आपको डिजिटल टाइम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जिसके सहारे आप चाबी जैसे ही लगाएँगे सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिखेंगे, जैसे कि लाइव, पार्किंग और डीजल, सारे आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नोटिफिकेशन इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो ये ट्रैक्टर 1800 रेटेड आरपीएम पे पावर जनरेट करता है और इसमें 540 विथ 540 रिवर्स आपको ऑप्शनल देखने को इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। दोस्तों, ये रेटेड आरपीएम पे 1400 से लेकर 1500 आरपीएम पे वर्क करता है और ये ये ट्रैक्टर इंडिया में पहला ऐसा है जो हीटिंग प्रॉब्लम इस ट्रैक्टर में काफ़ी कम आता है और बाकी ट्रैक्टर के मुकाबला इस ट्रैक्टर में आपको काफ़ी बेस्ट नॉइज सेंसन देखने को मिल जाता है और इसमें डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग होने के लिहाज से काफ़ी स्मूथ इसका स्टीयरिंग आपको साथ देगा ज़्यादा देर काम करने में। वही ट्रैक्टर की अगर हम बोनट की बात करेंगे तो सिंगल पीस बोनट आता है। दोस्तों, ये था हाल ही में लॉन्च ड्यूज फोर की तरफ से चालीस पैंतालीस ई एग्रोमैक्स का फुल डिटेल रिव्यू वीडियो। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर।